Hello everyone, welcome to our channel. आपका हमारे इस चैनल पे स्वागत है। बात करेंगे हम इस वीडियो में मुगल साम्राज्य के चौथे बादशाह की, चौथे किंग की। इससे पहले मैंने बाबर को आ, क्या तो मुगल साम्राज्य में मुगल वंश के जो संस्थापक है बाबर को मैंने बता दिया अच्छे तरीके से। फिर उसके बाद मैंने हुमायूं को बताया, फिर अकबर को बताया, फिर जहांगीर को मैं बता रहा हूँ। इसके बाद बीच में हुमायूं के बाद जो चौदह पंद्रह सौ चालीस बिलग्राम का युद्ध होता है, उसके बाद पंद्रह सौ पैंतालीस तक शेरशाह सूरी जो शासन करता है वो कैसे चला उसको भी मैं कवर कर दूंगा। लेकिन पहले मैं औरंगजेब तक कर दूं या फिर इसी बीच इसी के बीच में मैं कहीं शेरशाह सूरी को लेके आ जाऊं, तो मैं इस सबको मैं एक एक करके बताते हुए जा रहा हूँ। इसके बाद मैं लेकर के आऊँगा दिल्ली सल्तनत, जिसमें मुगल मुगल वंश सॉरी मुगल वंश से पहले जो दिल्ली सल्तनत रहती है उसमें गुलाम वंश, सैयद वंश, खिलजी वंश है ना, लोधी वंश, इस सबको मैं कवर कर रहा हूँ। तो अभी मैं जहांगीर को लेकर के आया हूँ। इसको मैं बता दूं, जहांगीर जहांगीर ये अकबर का बेटा, किसका? अकबर का बेटा जहांगीर। जहांगीर जिसका एक अलग नाम, दूसरा नाम सलीम। ये सलीम सलीम वो जो सलीम चिश्ती के आ, सलीम चिश्ती बोला गया था एक बार कि जहांगीर बोल नहीं पा रहा था, तो जहांगीर बोल नहीं पा रहा था तो अकबर सलीम चिश्ती के दरगाह में गया और सलीम चिश्ती से मिला, कहा सलीम ये बोल नहीं पा रहा है, आखिर क्या वजह है साहब? तो उन्होंने कहा था कि जब एक सलीम एक सलीम जिंदा है तो दूसरा सलीम नहीं बोल सकता, और सलीम चिश्ती जब मर गए तो एक ये फिर जहांगीर बोलने लगा। तो इनका दूसरा नाम जो है वो सलीम ही है, जहांगीर को जाना जाता है। जहांगीर की पैदा क्या तो जन्म जब हुआ था इकतीस अगस्त पंद्रह सौ उनहत्तर को हुआ था। कब हुआ था? इकतीस अगस्त पंद्रह सौ उनहत्तर को, और अट्ठाईस अक्टूबर सोलह सौ सत्ताईस को इसकी मौत हो गई, मृत्यु हो गई इनकी। चलिए स्टार्ट करते हैं, जहांगीर के फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ आते हैं, क्या सब है। फर्स्ट क्वेश्चन है, अकबर की मृत्यु के बाद उत्तराधिकारी कौन हुआ? अकबर की मृत्यु के बाद उत्तराधिकारी कौन हुआ? एकमात्र बेटा जो था अकबर का, सलीम, जिसे जहांगीर के नाम से जानते हैं, अकबर के बाद उत्तराधिकारी यही हुआ। सलीम किस उपाधि के साथ आगरे की गद्दी पर बैठा? सलीम को जो उपाधि दी गई थी वो दी गई थी नूरुद्दीन मोहम्मद जहांगीर बादशाह गाजी की उपाधि दी गई थी। जब ये उपाधि, जब आगरा की गद्दी पर जब ये बैठा तो उस वक्त कौन सी उपाधि दी गई थी इसे? नूरुद्दीन मोहम्मद जहांगीर बादशाह गाजी के नाम से उपाधि देकर के इसे आगरा की गद्दी पर बैठाया गया था। जहांगीर के माता पिता का नाम क्या था? माता का नाम योद्धाबाई और पिता का नाम अकबर था। क्या था? माता का नाम योद्धाबाई और पिता का नाम अकबर था जहांगीर के, जिसे सलीम नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जहांगीर का जन्म कब और कहाँ हुआ था? तेरह अगस्त पंद्रह सौ उनहत्तर, तीस अगस्त पंद्रह सौ उनहत्तर को फतेहपुर सिकरी में स्थित शेख सलीम चिश्ती की कुटिया में जहांगीर का जन्म हुआ। ये वही शेख सलीम चिश्ती हैं जिनको जिन्हें जहां कहते तो अकबर गए थे, बेटा जब नहीं हो पा रहा था तो वो वहां गए थे, और उसके बाद यही यही सलीम नहीं बोलने के कारण सलीम चिश्ती ने कहा था कि जब एक एक सलीम बंद मतलब एक सलीम जब बोलना बंद कर देगा तो दूसरा सलीम बोलने लगेगा। तो उसी तीस अगस्त पंद्रह सौ उनहत्तर को फतेहपुर सिकरी सलीम चिश्ती के कहते तो जन्म हुआ था।
अकबर महान सलीम को किस नाम से पुकारता था? शेखू बाबू कहते थे। सलीम को क्या कहा जाता था? शेखू बाबू कहा जाता था। सलीम अपने जीवन में सर्वाधिक किससे प्रभावित था? सलीम सबसे ज्यादा प्रभावित था तो वो अब्दुल रहीम खान खाना से। किससे? अब्दुल रहीम खान खाना। अब्दुल रहीम खान खाना ये कौन है? तो अब्दुल रहीम खान खाना बैरम खां जो संरक्षक था उसका बेटा है। कौन है? अकबर का जो बैरम खां संरक्षक था उसका बेटा है अब्दुल रहीम खान खाना। अब्दुल रहीम खान खाना ने ही बाबरनामा का फारसी में अनुवाद किया था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, सलीम की शादी कब और किसके साथ हुई? तो सलीम की शादी जो हुई थी वो आगरा के राजा भगवान दास की पुत्री मानबाई के साथ 13 फरवरी 1585 को। कब हुआ था सलीम की शादी? आगरा के राजा भगवान दास की पुत्री मानबाई से 13 फरवरी 1585 को। किस मुगल शासक के न्याय की जंजीर आगरे के किले पर लगवाई गई? न्याय की जंजीर दो जगह लगी हुई थी। कहाँ लगी हुई थी? दो जगह। किसने लगवाई थी? जहांगीर ने लगवाई थी। न्याय की जंजीर किस चीज की बनी थी? सोने की बनी हुई थी। किसकी थी? सोने की बनी। और आगरा के किले में लगी हुई थी। ये किस किले में? आगरा के किले शाह बुर्ज में और यमुना के तट पर स्थित खंभे में लगवाई गई थी। कहाँ लगवाई गई थी? कि यमुना के तट पर जो खंभा था उसमें लटकाई गई और आगरा का किला शाह बुर्ज है उसमें लटकाई गई थी। ये न्याय की जंजीर, इसे न्याय की जंजीर के कारण ही जहांगीर को बहुत फेमस मशहूर माना जाता है। और ये किस चीज़ की बनी थी? सोने की बनी हुई थी। मेहरुन्निसा कौन थी? मेहरुन्निसा जहांगीर की पत्नी थी, जिसे नूर जहां के नाम से भी आप जानते हैं। मेहरुन्निसा का आ, क्या है तो मेहरून नूर जहां का असल नाम क्या था? मेहरुन्निसा, जो जहांगीर की पत्नी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जहांगीर ने मेहरुन्निसा से शादी कब की? 1611 में जहांगीर ने मेहरुन्निसा से शादी की थी। जहांगीर ने मेहरुन्निसा को कौन सी दूसरी उपाधि प्रदान की जिस नाम से वह प्रसिद्ध हुई? नूर जहां के नाम से प्रसिद्ध हुई। नूर जहां भी कहा और नूर महल भी कहा इसे। किस नाम, किस किस नाम से कहा गया? नूर महल और नूर जहां दोनों नाम से कह तो उपाधि दी गई थी मेहरुन्निसा को, जो जहांगीर की पत्नी थी, सलीम की पत्नी थी। नूर जहां का अर्थ क्या होता है? संसार की रोशनी नूर जहां का अर्थ होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेहरुन्निसा की बेटी का नाम क्या था? मेहरुन्निसा की बेटी का नाम लाडली बेगम था। क्या था? लाडली बेगम था मेहरुन्निसा की बेटी का नाम। जहांगीर ने मिर्जा गयास बेग को कौन सी उपाधि प्रदान की? मिर्जा गयास बेग को कौन सी उपाधि प्रदान की? ये एतमादुद्दौला कहा गया। एतमादुद्दौला की उपाधि किसे प्यार प्रदान की गई? मिर्जा गयास बेग को। जहांगीर के कितने पुत्र थे? पांच पुत्र थे। कौन कौन? खुसरू, परवेज, खुर्रम, शहरयार एवं जहांदार। क्या क्या था? खुसरू, परवेज, खुर्रम, शहरयार एवं जहांदार। खुर्रम को ही हम शाहजहां के नाम से जानते हैं। खुर्रम को हम किस नाम से जानते हैं? शाहजहां के नाम से।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, खुसरो की हत्या किसने करवाई? खुसरो की हत्या किसने करवाई? खुर्रम शाहजहां ने करवाई। किसने करवाई? खुर्रम ने करवाई। दक्षिण भारत की सफलता से खुश होकर जहांगीर ने खुर्रम को कौन सी उपाधि प्रदान की? यह शाहजहां की उपाधि प्रदान की। और दक्षिण की कौन सी सफलता पाई? तो अहमदनगर को जी अहमदनगर को जीता था। अहमदनगर को जीतने के बाद ही शाहजहां की उपाधि खुर्रम को दी गई थी। खुर्रम ने जहांगीर के विरुद्ध विद्रोह कब किया? 1626 में खुर्रम ने जहांगीर के कहे तो विद्रोह कर दिया था 1626 में। लाडली बेगम की शादी किसके साथ हुई? जहांगीर के पुत्र शहरियार के साथ थी। शहरियार जो चौथा बेटा था जहांगीर का, ठीक है। शहरियार किस नाम से प्रसिद्ध था? सुंदर मूर्ख के नाम से शहरियार को जाना जाता था, सुंदर मूर्ख, ठीक है। महावत खान ने जहांगीर के विरुद्ध विद्रोह कब किया? 1626 में महावत खान ने जहांगीर के विरुद्ध विद्रोह किया था। और एक और विद्रोह हुआ था भैरावल नामक स्थान पे, जो खुसरू ने किया था जहांगीर के खिलाफ 1606 में। कब किया था? 1606 में भैरावल नामक स्थान पे सलीम के बीच और खुसरू के बीच हुई थी ये विरुद्ध। नेक्स्ट है, महावत खां कौन था? महावत खां जहांगीर का सेनापति था। जहांगीर की चित्रकला सर्वाधिक रुचि किस कला में थी? तो ये चित्रकला में जहांगीर की सर्वाधिक रुचि थी और जहांगीर के काल में ही, जहांगीर के काल में ही चित्रकला का स्वर्ण काल कहा जाता है। क्या कहा जाता है? चित्रकला का स्वर्ण काल जहांगीर के समय को ही कहा जाता है चित्रकला का स्वर्ण काल। हिंदी साहित्य का स्वर्ण काल किसके टाइम को कहा जाता है? अकबर के टाइम को हिंदी साहित्य के स्वर्ण काल कहा जाता है, ठीक है। जहांगीर के दरबार का प्रसिद्ध चित्रकार कौन था? विशन दास प्रसिद्ध चित्रकार था यहाँ का। उस्ताद मंसूर, ये भी प्रसिद्ध चित्रकार था, ठीक है। नादिरुल उस्ताद मंसूर को कौन सी उपाधि दी गई थी? नादिरुल उसर के नाम से उपाधि दी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तुजुके जहांगीरी किस पुस्तक की पुस्त, की पुस्तक की रचना किसने की? तुजुके जहांगीरी जहांगीर की पुस्तक है। जहांगीर ने किस पुस्तक की रचना की थी? तुजुके तुजुके जहांगीरी की। तुजुके जहांगीरी किसने? जहांगीर ने लिखी। लेकिन जहांगीर ने लिखना स्टार्ट किया, पूरा नहीं कर पाया। इसे पूरा करने का श्रेय किसे जाता है? तो पूरा करने का श्रेय इसे जाता है मोतबिंद खां को। किसे जाता है? मोतबिंद खां को इसे पूरा करने का श्रेय जाता है, ठीक है। जहांगीर के दरबार में कौन यूरोपीय यात्री आए थे? William Hawkins, William Fitch, Sir Thomas Roe और एडवर्ड टेरी ने जहांगीर के दरबार में ये सारे यूरोपीय यात्री अंग्रेज आए थे। जहांगीर के शासनकाल में इंग्लैंड में कौन से राजदूत भारत आए थे? तो विलियम कैप्टन विलियम हॉकिंस सोलह सौ नौ में और सोलह सौ पंद्रह में सर थॉमस रो आए थे। ये क्या तो इसके लिए व्यापार करने के लिए कि हमें इजाजत दे दें, हम व्यापार करें यहाँ से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंग्लैंड के किस राजदूत को किस इंग्लैंड के किस राजदूत को जहांगीर भारत के साथ व्यापार करने का फरमान दिया था? तो सर थॉमस रो को कहा था कि हाँ आप व्यापार कर सकते हैं। किस मुगल शासक के शासनकाल में चित्रकारी अपने चरमोत्कर्ष पर थी? जहांगीर के शासनकाल में ही। मैंने आपको बता दिया कि चित्रकला का स्वर्णकाल जहांगीर के टाइम को ही कहा जाता है, ठीक है। जहांगीर की मृत्यु कब हुई? सोलह सौ सत्ताईस ईस्वी में जहांगीर की मृत्यु हो जाती है।
जहांगीर को कहाँ दफनाया गया? जहांगीर को शाहदरा नामक स्थान पर रावल नदी के तट पर, ये कहाँ है? शाहदरा लाहौर में है और इसी रावी नदी के तट के किनारे जहांगीर को दफनाया गया था। ठीक है, जहांगीर का मकबरा कहाँ है? लाहौर शाहदरा में जहांगीर का मकबरा है। नेक्स्ट है, किसने गुलाब से इत्र निकालने की विधि खोजी? नूर जहां की मां असमत बेगम ने गुलाब से इत्र निकालने की विधि खोजी थी। ठीक है, नेक्स्ट है, जहांगीर ने सिखों के किस गुरु को शाहजादा खुसरो की सहायता के कारण फांसी की सजा सुनवाई? खुसरो की जो सहायता करने गुरुदेव पांचवें गुरु गुरु अर्जुन आए थे, उसको इन्होंने फांसी पे लटका दिया था खुसरो की सहायता करने की वजह से। ठीक है, खुसरो कौन? यह जहांगीर का बेटा। जहांगीर ने किसके नेतृत्व में आगरा का एक चित्रशाला की स्थापना की? आगा रजा खान के कहे तो नेतृत्व में आगरा में एक चित्रकला चित्रशाला की स्थापना की थी। एक कहे तो बहुत बड़ा घर चित्रकला का खोला था। भारत में अंग्रेजों ने पहली बार कारोबारी केंद्र कहाँ स्थापित की थी? 1613 में सूरत में अंग्रेजों ने पहली चित्रकला कह तो पहला केंद्र खोला था कारोबार करने के लिए, कह तो व्यापार करने के लिए। यह रहा जहांगीर से जुड़े हुए सारे तथ्य। इससे भी ज़्यादा कह तो आप जानना चाहते हैं तो हम इससे अगली वीडियो भी लेकर के आ रहे हैं जो जहांगीर से रिलेटेड होगी। Thank you so much, फिर मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में शाहजहां के साथ।